हेलो फ्रेंड्स, आप सबका हमारे चैनल LETS_STARTSTUDY में बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो मैं आप सबको थैंक यू कहना चाहूँगी जो आपने मेरे वीडियो को इतना लाइक किया, शेयर किया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया। कल मैंने आपको जो सुझाव दिए थे उसमें एक कमेंट देखा, किसी ने कमेंट किया था कि मैम आपने वीडियो को थोड़े से बड़े बनाइए। उसके लिए मैं इतना कहूँगी, मैं अपने वीडियो में जो भी आपको प्रोवाइड कर रही हूँ मोस्ट इम्पॉर्टेंट और एक्सपेक्टेड ही दे रही हूँ कि मतलब इससे क्वेश्चन आने की पूरी पूरी संभावना है या प्रीवियस ईयर में इससे क्वेश्चन पूछेंगे, क्योंकि मैं आपको बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो दे सकती हूँ लेकिन उससे क्या होगा, आपका टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि एग्ज़ाम के टाइम पे आपको वो पढ़ना चाहिए जो आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो, जिससे आपको पता है तुरंत इजली आपको लगे कि हाँ इससे क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं, वो इम्पॉर्टेंट होता है। क्योंकि फैमिली एंड फ्रेंड जो चैप्टर दिया था उसमें जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक बन सकते थे या इम्पोर्टेंट जो भी था मैंने आपको पढ़ा दिया। आप इससे फैमिली एंड फ्रेंड से जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए आप जाके उन्हें सॉल्व करके देखिए। अगर आप वो क्वेश्चन ना कर पा रहे हो तो आके आप बताइएगा, आप उन क्वेश्चन को इजीली कर सकते हैं। इसलिए मैं बोल रही हूँ, मैं जितना भी दे रही हूँ क्वालिटी एजुकेशन दे रही हूँ, मैं क्वांटिटी पे नहीं क्वालिटी पे ध्यान दे रही हूँ, क्योंकि हम क्वालिटी दे रहे हैं। क्योंकि जब क्वालिटी एजुकेशन दे रहे हैं इसका पता आपको तब चलेगा जब आप प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करके देखेंगे। आप टाइम के अकॉर्डिंग ना सोचिए मैम इतना छोटा वीडियो दे रही तो क्या होगा, कि उसमें आप जाके क्वालिटी को देखिए, हो सकता है उसमें थोड़ा बहुत टाइपिंग एरर है, इसके लिए I am sorry, लेकिन आप जाके उसकी क्वालिटी देखिए, उससे पढ़ने के बाद जाके आप जाके सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करिए और देखिए आप इजीली कर सकते हैं। चलिए आज हम अपना सिलेबस स्टार्ट करते हैं। आज हम आपके पास बाल विकास और शिक्षा शास्त्र का अध्ययन करना स्टार्ट करते हैं। इसलिए बाल विकास के अंदर का पहला चैप्टर जो दिया गया है, बाल विकास और शिक्षा शास्त्र में पहला चैप्टर दिया गया है विकास की अवधारणा व अधिगम से संबंध, इसके बारे में अध्ययन करना। ये चैप्टर जो काफ़ी बड़ा है इसलिए इसको मैं दो पार्ट में बनाऊंगी, हो सकता है दो की जगह तीन भी बनाने पड़े, क्योंकि आज हम सिर्फ विकास के बारे में समझेंगे। इसके बाद इसका अधिगम से संबंध हम अगले टॉपिक में स्टार्ट करेंगे। ओके, चलिए चल के हम अपना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बाल विकास की अवधारणा व अधिगम से संबंध। तो सबसे पहले हमें मनोविज्ञान के बारे में जानना होगा, क्योंकि मनोविज्ञान जो है अंग्रेजी भाषा की साइकोलॉजी का हिंदी रूपांतर। साइकोलॉजी दो शब्दों से मिलकर बना है, जो कि यूनानी भाषा के साइको तथा लोगस से मिलकर बना है। साइको का हमारा तात्पर्य होता है आत्मा तथा लोगस का तात्पर्य अध्ययन करना, तो इसका मिला के हुआ आत्मा का अध्ययन करना ही साइकोलॉजी है। प्राचीन काल में यह परिभाषा ही मानती कि मनोविज्ञान के अंतर्गत हम उसका आत्मा का अध्ययन करते करते हैं। लेकिन मध्य युग में आके यह परिभाषा अमान्य हो गई। प्लेटो, अरस्तु तथा डेकार्ट ने इस बात का समर्थन किया कि हम मनोविज्ञान के अंतर्गत आत्मा का अध्ययन करते हैं। और प्रारंभ में जो होता है मनोविज्ञान दर्शन शास्त्र के साथ ही थी, लेकिन वर्तमान में अब मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र से अलग कर लिया गया है। तो ये क्वेश्चन आपको से पूछ सकता है कि मनोविज्ञान की उत्पत्ति किस विषय से हुई, तो मनोविज्ञान की उत्पत्ति दर्शन शास्त्र से हुई है। ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। ये क्वेश्चन। और मनोविज्ञान की कुल चौदह शाखाएं हैं। मनोविज्ञान की कुल चौदह शाखाएं हैं, जिसमें से एक शाखा है बाल मनोविज्ञान। बाल मनोविज्ञान के अंतर्गत ही हम अपने सब्जेक्ट का बाल विकास का अध्ययन करते हैं। चलिए चल के अब हम अपने अध्ययन स्टार्ट करते हैं। फिर क्या हुआ, मनोविज्ञान को पहले हम जैसे मनोविज्ञान के अंतर्गत हम आत्मा का अध्ययन करते हैं, फिर आया कि हम मनोविज्ञान के अंतर्गत मन मस्तिष्क का अध्ययन करते हैं। लेकिन इस बात को भी उन्होंने खंडन कर दिया, क्योंकि हम मन या मस्तिष्क को भी कोई ठोस तो ही नहीं जिसका जाके हम प्रयोगशाला में अध्ययन कर सकें। फिर हुआ मनोविज्ञान के अंतर्गत हम चेतना का अध्ययन करते हैं, लेकिन आधुनिक काल में यह परिभाषा भी अमान्य होगी। मनोविज्ञान के अंतर्गत हम व्यवहार का अध्ययन करते हैं। बहुत से व्यवहारवादी जैसे वॉटसन है, स्किनर है, वुडवर्थ है, इन्होंने कहा कि मनोविज्ञान के अंतर्गत व्यवहार का अध्ययन करते हैं। वास्तव में यही बात सही भी, क्योंकि मनोविज्ञान का शाब्दिक अर्थ होता ही मनो प्लस विज्ञान, अर्थात मन का विज्ञान। अगर हमें किसी के मन का विज्ञान मतलब मन के बारे में जानना है किसी के, तो हम अगर उसके व्यवहार का दो या तीन दिन ही अवलोकन करें तो हमें काफ़ी चीज़ें पता चल जाएंगी। अतः आधुनिक युग में जो कहा गया मनोविज्ञान के अंतर्गत हम मन का अध्ययन अर्थात उसके व्यवहार का अध्ययन करते हैं, तभी हम उसका मन का अध्ययन कर सकते हैं। तो आधुनिक युग में मनोविज्ञान के अंतर्गत हम उसके व्यवहार का अध्ययन करते हैं। चलिए इसके बाद हम पढ़ते हैं मनोविज्ञान की कुल चौदह शाखाएं। अब हम पढ़ते हैं विकास की अवधारणा। विकास के सॉरी फॉर टाइपिंग का विकास निरंतर जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है जो गर्भ से लेकर मृत्यु तक निरंतर चलती रहती है। विकास जो होता है निरंतर चलता रहता है। विकास का प्रारंभ तब से होता है जब बालक गर्भ में आता है, गर्भ से मृत्यु तक होता रहता है कि जब से विकास होता है स्टार्ट होता है। विकास हमारा जीवन पर्यंत होता है। कोई बूढ़ा होता है तब भी कुछ ना कुछ सीख रहा होता है या कुछ ना कुछ परिवर्तन हो रहा होता है। तो हमारा मतलब कह सकते हैं कि विकास हमारा जीवन पर्यंत होता रहता है। हमारे एक मनोवैज्ञानिक है अरस्तु, अरस्तु ने एक परिभाषा दी है, विकास आंतरिक व बाह्य कारणों से व्यक्ति में होने वाला परिवर्तन है। अरस्तु ने कहा कि विकास क्या, हमारे अंदर जो आंतरिक कारण हो या बाह्य कारण, किसी भी कारण से अगर हमारे अंदर परिवर्तन आ रहा है तो विकास। आंतरिक कारण कैसा हो सकता है, जैसे आज आप मोटिवेट हुए कि मैं CTET का एग्जाम क्वालिफाई करके टीचर बनना है, तो आप अंदर से मोटिवेट हुए तभी तो आप हमारे वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि आपको हर हाल में CTET का एग्जाम क्वालिफाई करना है। तो CTET का एग्जाम क्वालिफाई कर लेंगे तो आपके व्यवहार में परिवर्तन आएगा, आपकी जॉब लग जाएगी तो आपके व्यवहार में परिवर्तन आएगा। तो कैसे परिवर्तन आया, आप आपका आंतरिक कारण से आप मोटिवेट हुए।
बाह्य कारण क्या हो सकता है कि जैसे आप मान लीजिए टाइपिंग करते हैं, किसी कारण आपके हाथ में थोड़ी सी दिक्कत आ गई, आप अपने राइट हैंड से टाइपिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो कुछ दिनों बाद आप क्या कर, कोशिश करेंगे कि आप अपने लेफ्ट हैंड से टाइपिंग स्टार्ट करें। अगर आप लेफ्ट हैंड से टाइपिंग स्टार्ट कर लेंगे तो ये भी आपका विकास हुआ। विकास कैसे हुआ? बाह्य कारण से हुआ। क्योंकि बाह्य कारण क्यों हुआ? क्योंकि आप उस उस हैंड से टाइपिंग नहीं कर पा रहे थे तो आपने परिवर्तन लाया। तो ये आपको ये परिभाषा आशा करते हैं समझ में आ गई होगी। ठीक है, अब हम अध्ययन करते हैं अवृद्धि व विकास का, क्योंकि ये आपका एक टॉपिक का हिस्सा है। वृद्धि व विकास को कई बार लोग एक जैसा समझ ले, जबकि वृद्धि व विकास में अंतर है। वृद्धि क्या होती है? एक पक्षी होती है, जबकि विकास व्यापक होते हैं। वृद्धि हमारे किसी एक पक्ष में होती है, जैसे शारीरिक परिवर्तन जो होते हैं हमारे वृद्धि के अंतर्गत आते हैं, जबकि विकास व्यापक होता है। विकास हर क्षेत्र में होता है, शारीरिक क्षेत्र में, मानसिक क्षेत्र में, भाषाई विकास, शारीरिक विकास, शारीरिक विकास भी होता है। और वृद्धि जो होती है सिर्फ शारीरिक, जैसे हमारे फ्रैंक ने कथन का है, जो हमारी कोशिकीय वृद्धि होती है यही हमारी अवृद्धि होती है। ठीक है, अवृद्धि को कोशिकीय वृद्धि को भी कहते हैं, हमारे फ्रैंक ने कहा है। विकास हमारी कार्य क्षमता को दर्शाता है। विकास गुणात्मक और परिमाणात्मक दोनों होते हैं, जबकि अभिवृद्धि सिर्फ परिमाणात्मक होती है। गुणात्मक का मतलब क्या होता है? इसमें हम कौशलता का विकास करते हैं तो कुछ वृद्धि जो अच्छी होती है उसे हम परिमाण के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, लेकिन उसको क्या होता है गुण के रूप में व्यक्त करना तो हमारा गुणात्मक हो गया। और वृद्धि एक निश्चित समय तक होती है, जैसे आपकी लंबाई है, एक निश्चित समय के बाद जाके बढ़ना रुक जाती है ना, ऐसा तो नहीं कि आप हमेशा लंबे होते चले, पता चला कल पाँच सेंटीमीटर उसके बाद इतना उतना, ऐसा तो कभी नहीं होता। विकास एक निश्चित समय तक होता है, विकास नहीं सॉरी वृद्धि एक निश्चित समय तक होती है, जबकि विकास जीवन पर्यंत होता रहता है। ठीक है, अब हम पढ़ते हैं अवृद्धि व विकास का नियम। पहला नियम हमारा है निरंतरता का नियम। निरंतरता का नियम वृद्धि और विकास में जो होता है निरंतर, वृद्धि जो होती है एक निश्चित समय तक होती है, जबकि विकास निरंतर होता रहता है। और अगला हमारा नियम है कि सॉरी विकास क्रम में एक रूपता होती है। विकास का हमारे क्रम जो है निश्चित है, जैसे किसी भी मानव का विकास का क्रम देखेंगे तो मतलब हो सकता है हर व्यक्ति के विकास में विभिन्नता, व्यक्तिगत विभिन्नता हो सकती है, किसी का विकास थोड़ा कम हो रहा है, किसी का ज़्यादा हो रहा है, लेकिन विकास का क्रम तो सबका निश्चित होगा। बालक पहले गर्भावस्था में आएगा, उसके बाद शैशवावस्था में, उसके बाद बाल्यावस्था में, फिर किशोरावस्था, युवावस्था, ये तो आप हर मानव का विकास का क्रम तो यही निश्चित होगा। आप किसी भी देख इंसान का देख लियो। और दूसरा फिर विकास सामान्य से विशिष्ट होता है, जैसे आपने देखा है प्रारंभ में बालक सामान्य क्रिया करता है, फिर विशिष्ट क्रिया करता है। जैसे आप किसी बालक के उसकी तरह एक बॉल फेंकी तो पहले क्या करेगा बालक, पूरे हाथों से समेटने की कोशिश करेगा, लेकिन उसके बाद उसको धीरे धीरे समझ में आएगा कि बॉल को तो सिर्फ हम उंगलियों की सहायता से भी पकड़ सकते हैं। अर्थात पहले सामान्य होता है, फिर विशिष्ट अंगों को चलाना सीखता है। इसके अतिरिक्त क्या होता है, विकास जो होता है हमारा निश्चित पूर्व कथनीय होता है।
निश्चित पूर्व कथनी का मतलब क्या होता है? विकास के बारे में हम भविष्यवाणी कर सकते हैं। भविष्यवाणी कैसे करते हैं? जैसे हम विकास का, हम कोई भी बालक का जन्म ना हुआ तो फिर भी हम इसके बारे में कह सकते हैं ना, बालक पहले <coughs> सॉरी बालक पहले शैशवावस्था में होगा, उसके बाद बाल्यावस्था में जाएगा, फिर किशोरावस्था, तब युवावस्था, उसके बाद वृद्धावस्था। तो मतलब विकास के एक क्रम के बारे में भविष्यवाणी कर सकते हैं। मस्तोत धुमकी विकास का सिद्धांत, जो मस्तोत धुमी विकास का सिद्धांत क्या होता है कि जैसे विकास होता है तो विकास हम मानव का विकास सिर से पैर क्यों होता है, ये क्वेश्चन आपका एक बार CTET के एग्जाम में आ भी चुका है, ठीक है। इसके अतिरिक्त भी विकास को तो विकास जैसे वंशानुक्रम तथा वातावरण के अंतःक्रिया से होता है। वंशानुक्रम क्या होता है, जो हमें माता पिता से जो भी लक्षण गुण मिलते हैं वो हमारे वंशानुक्रम, और वातावरण क्या होता है हमारे बाहर रूप में, बाहर समाज में जितना भी जो होता है जो हम बाहर समाज से सीखते हैं, इन दोनों के सम्मिलित रूप से तो विकास होता है। जैसे हमने देखा है कि वातावरण का भी बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। जैसे दो जुड़वा बच्चे हों, हो सकता है उन्हें वंशानुक्रम से एक जैसे लक्षण मिलो या ना मिलो, फिर भी उन्हें व्यक्ति विभिन्नता जरूर होती है। अगर उनको हम अलग अलग वातावरण रखते हैं, जैसे एक बच्चे को हम बिल्कुल शिक्षित समाज में रखें तो आगे चल के हंड्रेड परसेंट तो नहीं, लेकिन नाइन्टी नाइन परसेंट वो शिक्षित बनेगा अगर उसको अच्छा वातावरण मिलेगा। लेकिन एक बच्चे को हम वैसे एरिया में रख दें जहाँ उसको शिक्षा की कोई व्यवस्था नहीं, उनका वंशानुक्रम से मिले लक्षण भले ही सेम हो लेकिन वातावरण अलग है तो उनमें व्यक्ति भिन्नता अवश्य पाई जाएगी। इसके अतिरिक्त हम पढ़ते हैं चल के शैशवावस्था के बारे में। शैशवावस्था विकास की एक अवस्था है। पहले गर्भावस्था होती है, गर्भावस्था का जन्म का समय होता है लगभग नौ माह। ये आपसे एक बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि गर्भावस्था का समय क्या होता है, लगभग नौ माह। उसके बाद हम शैशवावस्था, शैशवावस्था जन्म से छः वर्ष तक होती है या पाँच वर्ष तक, इसमें थोड़ा सा मतभेद है, लेकिन जन्म से पाँच या छः वर्ष जो भी आपको ऑप्शन दिया उसके अकॉर्डिंग आप टिक करिएगा। वैलेंटाइन ने एक परिभाषा दी है। वैलेंटाइन ने कहा शैशवावस्था सीखने का आदर्श काल है। आदर्श काल क्यों? क्योंकि शैशवावस्था में जो बालक होता है बहुत जल्दी अनुकरण की प्रवृत्ति पाई जाती है। जैसे आपने देखा होगा छोटे बच्चे के सामने आप माँ पापा ऐसे बोलिए तो कुछ देर बाद देखते हैं आप वो खुद अनुकरण करके बोलने लगते हैं अपने आवाज़ में माँ पापा। और सिगमंड फ्रायड ने कहा एक परिभाषा थी, बालक को जो कुछ भी बनना होता है उसका निर्धारण प्रारंभ के चार या पाँच वर्ष में ही हो जाता है। वाटसन ने कहा आप मुझे कोई भी नवजात शिशु दे दे, आप जो कहेंगे मैं उसे वही बना दूँ। क्योंकि वाटसन कहते हैं कि प्रारंभ में बालक के साथ जैसा व्यवहार करते हैं आगे चल के बालक वही बन जाता है। वाटसन ने कहा कि अगर आपको बालक को डॉक्टर बनाना है तो आपको उनकी संगत में रखिए, उसके साथ वैसा ही व्यवहार करिए, निश्चित चल के वो आगे जाके डॉक्टर बनेगा। अगर उन्होंने कहा अगर बालक को आप चोर की संगत में रख देंगे तो वाटसन ने कहा निश्चित चल के बालक आगे चल के चोर ही बनेगा। इसीलिए शैशवावस्था को भावी जीवन के आधारशिला भी कहते हैं।
तथा शैशवावस्था को अतार्किक चिंतन की अवस्था भी कहते हैं। अतार्किक चिंतन की अवस्था क्यों कहते हैं? क्योंकि शैशवावस्था में बालक अतार्किक चिंतन करता है। बालक कोई भी चिंतन जो करता है तर्क के आधार पर नहीं करता। जैसे आप शैशवावस्था का बालक होता है, आप दो खिलौने लाके उसे दे दो, उससे बोलो कि एक अपने भाई को दे दो, एक से तुम खेलो, तो उस अपने भाई को देना पसंद नहीं करेगा। वो आपको भाई को देना तब पसंद करेगा जब आप उससे बोलोगे कि आपको अभी पिटाई पड़ेगी, आप उसे चॉकलेट दो, क्योंकि वो तर्क से नहीं सोचता कि ये मेरा भाई है, मैं बांट के खेलना चाहिए। वो तो या तो भय से या तो प्रशंसा से ही अपने खिलौने देगा, क्योंकि उसमें वो तर्क नहीं करता कि अरे है ये मेरा भाई है, मैं चीज़ें बांट के खेलनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं होता। उसके मन में या तो दंड की वजह से आप अगर आप कहोगे, या तो आप कोई प्रशंसा या प्रलोभन दे के कहोगे कि मैं आपको चॉकलेट दूंगी, अपने भाई के साथ खिलौने शेयर कर लो। इसीलिए हम शैशवावस्था को अतार्किक चिंतन की अवस्था कहते हैं। इसके अतिरिक्त शैशवावस्था को खिलौनों की आयु भी कहते हैं। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक बार पूछा जा चुका है। अब हम शैशवावस्था की विशेषताएं पढ़ते हैं। शैशवावस्था में शारीरिक व मानसिक विकास अति तीव्र गति से होता है। शैशवावस्था में बालक का जो मानसिक विकास होता है सबसे ज़्यादा तीव्र गति से होता है। शैशवावस्था में बालक के मानसिक विकास का लगभग 90% विकास हो जाता है। शैशवावस्था में बालक में जिज्ञासा की प्रवृत्ति बहुत बहुत पाई जाती है। शैशवावस्था में जैसे आपने भी अपने घर में छोटे बच्चे देखे होंगे, वो कोई भी नई चीज़ देखते हैं तुरंत पूछते हैं, मम्मी ये क्या है, ये ऐसा क्यों है, क्या आदि के प्रश्न बहुत पूछते हैं। जैसे आप कभी एक बच्चे को लेके बाजार जा रही हैं मम्मी जी से, तो उसने जैसे मम्मी ने बताया बेटा ये देखो आम का पेड़ है, उसमें आम का पेड़ फल लटक रहे हैं, आम के फल खाए जाते हैं। थोड़ी देर बाद जाके बच्चे ने एक पेड़ देखा, वो कटहल का पेड़ था। उसने कहा मम्मी देखो ये तो आम का पेड़ है। तो मम्मी ने समझा नहीं बेटा ये तो कटहल का पेड़ है, इससे सब्जी बनाई जाती, कटहल का फल देखो बड़ा है। अब थोड़ी दूर आगे जाके देखा तो बच्चे को एक पपीते का पेड़ देखा। अब बच्चा ये तुरंत नहीं कहेगा मम्मी ये देखो कटहल का पेड़ की मम्मी देखो आम का पेड़। वो सोचेगा ये तो कटहल जैसा भी नहीं है, आम जैसा भी नहीं, तो फिर ये क्या है, वो सोचेगा, क्योंकि मतलब उसमें जिज्ञासा है जानने की। तब वो मम्मी से पूछेगा मम्मी ये क्या है, तो मम्मी बताएंगे बेटा ये तो पपीते का पेड़ है, ये भी एक फल है, इससे खाया जाता है। इससे मैं समझ में बच्चे में जिज्ञासा होती, तुरंत जानने की कोशिश करता है ये क्या है, ये क्या है, तुरंत तो जानने की कोशिश करता है। और बच्चे में स्वप्रेम की भावना भी पाई जाती है, क्योंकि छोटा बच्चा चाहता है कि सारा आकर्षण उसे ही मिले। कई बार क्या होता है जैसे घर में कोई भी खिलौने लाए जाते हैं, वो सोचते हैं सारे खिलौने सिर्फ मुझे मिल जाएं, अपने छोटे भाई या बहन से शेयर नहीं करना चाहिए। वो भी शेयर ही तब करता है जब वो दंड या प्रशंसा से वैसे ही करता है, क्योंकि वो स्वप्रेम में वो चाहता है कि उसके मम्मी या पापा पूरा ध्यान उसकी तरफ आकर्षित करें, सारा प्रेम इसे। फ्रायड ने इसको स्वप्रेम को नर्सिज्म कहा है। इस क्वेश्चन को CTET ने एक बार पूछा हुआ है, प्लीज़ इसको आप इंपॉर्टेंट करके अंडरलाइन कर लीजिएगा। और शैशवावस्था में बालक में नैतिक भावना का अभाव पाया जाता है, क्योंकि जो शैशवावस्था में होता है बालक में कोई नैतिकता नहीं होती। जैसे आप उसे कोई टॉय की दुकान में लेके जाइए, उसे कोई टॉय पसंद आ जाए, आप उसे दिलाने से मना कर दीजिए कि बेटा ये अच्छा नहीं है, ख़राब है या कॉस्टली कुछ भी बोल दीजिए, लेकिन अगर उसे पसंद आ गया तो वहीं पे रोने लगेगा, कुछ भी करेगा, चिल्लाएगा, लेकिन उसे वो चाहिए। यही चीज़ अगर आप किशोरावस्था के बालक को लेके जाएंगे तो उसे मना कर देंगे, भले ही अंदर से उसका मन होगा लेकिन वो मान जाएगा, वो कभी वहाँ खड़े होकर रोएगा नहीं, क्योंकि उसमें नैतिकता की भावना आ जाती कि इस तरह नहीं रोना या नहीं करना। लेकिन शैशवावस्था में उन्हें इन सब चीज़ों से कोई मतलब नहीं होता, उन्हें मतलब ये होता है कि हमें जो चाहिए तो चाहिए। और शैशवावस्था में मैकडूगल ने कहा कि हमारा व्यवहार जो होता है मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है। मैकडूगल ने चौदह मूल प्रवृत्तियाँ बताई हैं। उन्होंने कहा हर व्यक्ति का व्यवहार मूल प्रवृत्तियों पर आधारित होता है। इस आधार पे हमने अपने टॉपिक पे शैशवावस्था का अध्ययन किया। अगला टॉपिक हम पढ़ेंगे बाल्यावस्था, बाल्यावस्था की विशेषताएं और बाल्यावस्था का विकास। इस प्रकार से हम अपने सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। इस और आपको सॉरी आपको जो भी कमेंट करना हो या जो भी फीडबैक फीडबैक के मतलब जो आपको वीडियो देख के लगा या जो सुधार चाहते हैं उसके लिए प्लीज़ कमेंट करें। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल लगा हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा हमारे वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for the watching this video.